हमने एक बार एक व्यक्ति से पूछा क्या कागज में आग है उन्होंने तुरंट उतर दिया ये भी कोई सवाल है जनाब बिल्कुल नहीं हमने कहा अगर कागज में आग नहीं होती तो माचिस की पीली से दी हुई छोटी सी आग से कागज के बीतर से इतनी बड़ी आग कैसे निकलती है हर वस्तु में आग छिपी होती है माचिस की तीली उस छिपी आग को देहगाती है एक बार एक बच्चा स्कूल से लोट कर आया और उसने पनी मा को टीचर ने दी हुई एक चिथी दी जब माने चिथी पढ़ ली तब बच्चे से कहा बेटा टीचर ने चिथी में लिखा है मैडम आपका बेटा बहुत ज़्यादा बुद्धिमान है हमारे पास ऐसा कोई टीचर नहीं जो इतने प्रतिभावान बच्चे को पढ़ा पाए बैतर होगा कि आप इसके प्रशिक्षन की व्यवस्ता कही और करें ब विधियों के पूर्ण होने के पस्चात वैज्यानिक महोदय अपनी मा के घर गए और वहाँ टेबल के डॉवर में उन्हें सालों पुरानी वो चिथी मिली जैसे वो इस चिथी को पढ़ रहे थे उनके आखों से आसू बहने लिए चिथी में लिखा था मैडम आपका बेट एक नंबर का बुद्धू है हम इसे सिखाकत तंग आ चुके है हम इसे स्कूल से निकाल रहे हैं बैतर होगा कि आप इसे घर पे ही सिखाए आखों से बैतर आसूं को पोच्छते हुए वैज्ञानिक महोदय ने चिथी के हो नीचे लिखा जी हाँ थॉमस एडिसन एक बुद्धू बच्चा था जिसे उसके मा के विश्वास और समर्थन ने इतना बड़ा वैज्ञानिक बनाया देवी और सज्जनों हर व्यक्ति में किसी विशेश योग्यता खुनर की आख छिपी हुई है यदि विश्वास करने वाली कोई व्यक्ति माचिस की वो तीली मिल जाए न तो भीतर की आख बाहर निकलती है और विश्व कल्यान होता है धूंडिये किसी ऐसे व्यक्ति को जो आप में विश्वास करे या बनिये वो माचिस की तीली जो किसी के भीतर छिपी उस आग को देहका है